सरकार द्वारा लागू किये गए छठे पे कमीशन में डॉक्टरों का NPA 25 प्रतिशत से घटा कर 20 प्रतिशत करने के विरोध में डॉक्टरों द्वारा लगातार धरना प्रदर्शन किया जा रहा है और पिछले कई दिनों से डॉक्टर इसके विरोध में रोश प्रदर्शन क जवम बाकी दफ्तरों को ताले लगा कर पंजाब सरकार के खिलाफ रोश प्रदर्शन किया गया धर्ना प्रदर्शन कर रहे डॉक्टर्स ने कहा कि आज से सभी सरकारी अस्पताल के डॉक्टर दो दिनों की हर्ताल पर जा रहे हैं और एमर्जेंसी सेवाओं को छोड़ कर सभ ही OPD आदी बंद कर दी गई हैं डॉक्टर ने कहा कि अगर पंजाब सरकार द्वारा दो दिन के अंदर उनकी मांगे ना मानी गई तो सभी डॉक्टर इकठा होकर चंडिगड में पंजाब सरकार के दफ्तरों को ताले लगाएंगे इस अवसर पर सरकारी अस्पताल के डॉक दॉक्टरों की सभी मांगे जल्द मान ली जाएंगी और स्वास्ते मंत्री द्वारा डॉक्टर्स से एक हफ्ते का समय लिया गया था जो की बीते कल खत्म हो चुका है जिसके बाद डॉक्टरों द्वारा दो दिनों की हड़ताल कर बरनाला सिवल सर्जन दफ्तर एम बाकी दफ्तरों को ताले लगा कर पंजाब सरकार की खिलाफ रोश प्रदर्शन किया गया है बरनाला सिहल चल के लिए विनोच शर्मा की रिपोर्ट अगला जड़ा थर्ष दे जाके चंडीगेट डीएचेस दफ्तर भी बंद गर देना उससे तालिए जो हूंता की जी लुकानों बिल्कुल भी प्रेशान नी सी करना चाहूंती है अज वी जो है अमर्जेंसी वावाने डाले पेशेंट्स ने कोई कि अमर्जेंसी ओप्रेशन ने गाईनी जा काम हो चल रहा है पर असी जड़ा ऑफिस वार्क का जो रिपोर्ट्स गौर्मन नो जान दिगाने वो बिल्कुल तोटली बंद कर रहे हैं यह बिल्कुल जो महामारी दौखा समासी या देश देविचे या पंजाब देविचे जड़े सरे सी डाटके खाल जाए फर महाम आज तो इक मीन तूर उप्र लागातार हो गया था को टैस्कार दानो पर साधी कोई भी सरकार ने कोई भी संवाई ही नहीं कीती है कि यह साधे विच बहुत वढ़ा रोशा सरकार जोती क्योंकि आरे यह कोई भी गाल भी संवाई इनी गरे